नमश्का दोस्तों इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है लॉइद्स इंजिनेरिंग वर्क्स लिमिटेड यह स्टॉक 78.80 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है मार्केट में आज इसने 0.34% का डाउन वोव दिया है मार्केट कैप होगी है इसकी 9,028 करोड की तो मोटर होलिंग 57.20% है बुक वेल्यू 3.59 है डिविडेंट इल 0.25% है और फेस वेल्यू 1 है Fundamental वीडियो में अल्हडी बनाच की हूँ और Fundamental वीडियो के साथ साथ 2 लॉग वीडियोस भी बनाई है जिस मैं कोशिश करीगी है इस कंपने के बारे में Fundamentals कवर करने की सारी तो आप Playlist में देख सकते हैं Lloyd Steel के पे आपको मिल जाएगा अभी के लिए देखें तो इस stock 50 and 200, दोनों DMS से उपर trade करा है, जो कि एक अच्छी बात है, पी ratio की बात करें, तो median से थोड़ी सी उपर है, 104.10 पे है, और 5 years के time span पे 1 month पे देखें, तो median से काफी नीचे है ये, तो कोई दिक्कत परिशाने की बात नहीं है, sales and margin की अगर बात क करें, तो gross profit margin हमारा यहां पे recover हुआ है, sales quarter and quarter decrease हुई थी, अभी के लिए चलते हैं हम इसके chart पे, chart पे देखिए, आज हमें यहां पे again download मिला है, बहुत छोटू से download मिला है, 0.34% का, and हमें आज जो candle मिली है, वो gravestone dodgy मिला है, इसको hammer तो नहीं बोल सकते, gravestone dodgy मिला है, तो basically अगर देखा जाए, तो यह वाला जो support है, इसको यह respect कर रहा है, 78.32 का जो लेके हम चले थे, इसको यह जरूर respect कर रहा है, कोई यहां पे pattern नहीं बन रहा है, as such, but yes, यह जरूर है कि यह थोड़ा सा strongly यहां पे hold बनाई हुए, आज इसने move देने की कोशिश करी, but यह जो इसक है, 81 की, इसको यह cross नहीं कर पाया, इसने high जो लगाया है, 80.80 का लगाया है, तो अभी इसको यह break नहीं कर पाया है, and rest, अगर हम बात करें, volume का, तो कल volume आया था, 4.41 million का, आज volume आया है, 4.29 million का, volume quite same रहा है, RSI की बात करें, तो 46.51 पे है, RSI अगर यहां से move देना चाहे, त के पास, but market कब recovery zone में जाती है, क्योंकि मैंने कल भी analysis में बात करी थी, कि market में correction जरूर आई है, पर वो correction, sorry, correction नहीं, recovery जरूर आई है, बट वो recovery कितनी कर valid है, कितनी strong है, वो हमें US की market से अंदाजा लगेगा, and कल live market में पता चलेगा, जो की आज हमें देखने को भी मिला है, and म मैंने बात करी थी, कि बड़ी बार होता है, कि यहां पे reversal आता है, और next day market फिर down जाती है, profit booking होती है, या कुछ होता है, तो market down जाती है, उसका ध्यान रखेगा, और यहां पे, वो ही हमें देखने को मिला है, यहां पे, तो कल है Friday, अगर कल market recovery भी देती है, बट फिर भी हमारा यह रहेगा, क्योंकि उसके बाद है weekend, and weekend के दो दिनों में क्या sentiments change होते हैं, क्या होता है, वो भी हमें थोड़ा सा खत्रा ही रहेगा, Monday के लिए कि market किस तरीके से behave करेगी, तो उस चीज़ का भी थोड़ा सा ध्यान रखे, क्योंकि weekend पे बहुत सारी news आ सकती हैं, दो दिन में यह stock जो है, 20 day simple moving average से नीचे trade कर रहा है, and उपर से channel के बाहर भी है, तो अभी के लिए तो मुझे लगता है कि कुछ खास नहीं है, यह हम दो दिन के target लेके चले थे, कि हो सकता है, कि इस week में यह यहां तक लगा दे, अगर market recovery zone में जाती है तो, तो market तो recovery zone में नहीं गी है, in fact नीचे ही गी है, correction के zone में ही रही है market, तो इस target को achieve करने के लिए हमें 5.63% के move के जरूरत है, and अभी let's see, और यह target में क्यों लेके चले हूँ, क्योंकि एक तो resistance भी strong है, और दूसरा, यहां पे channel का hiccup भी इसको आएगा, but इससे नीचे जो यह resistance है, 81 की, यह भी काफी strong है, तो weekly candle हम चेक कर लेते हैं, क्योंकि 4 days हो चुके हैं इस week के, तो weekly candle तो मुझे definitely sellers के हाथ में लग रहा है, तो yes, यहां पे channel के बाहर भी है, and sellers के हाथ में भी है, and यहां पे जरूर dark cloud नहीं बना था, but pattern यह कुछ ऐसा सा बना रहा है, हो सकता है कि अगर recovery यह continue करे था, तो हो सकता है 72, 73 के आसपास भी stock हमें देखने को मिले, weekly RSI जो है 63 पे है, काफी अच्छे से recover हो चुकी है, तो 60 का hold लेके यह वापसी यहां से जरूर कर सकती है, and अभी के लिए daily chart पे चलते हैं, और BAC एक बार चेक कर लेते हैं, तो BAC की बात करे तो इसका price band 20% का है, and news as such कुछ भी नही हैं, यहां पे recent हो सकता है कि मेरी video बनाने के बाद आ जाए, and अभी के लिए अगर delivery percentage की बात करें, 32.35 गया है, जिस तरीके का move मिला है, और जिस तरीके के market में आज हलात रहे हैं, उस तरीके काफी choppy रही है, market का fluctuation रही है, तो उस हिसाब से तो delivery volume मुझे ठीक ठाक लग रहा से है, तो इतनी जल्दी market में recovery की उमीद ना ही करे हम, तो जादा अच्छा रहेगा, ठीक है छोटा पटा चलेगा, बट में को लगता है, super momentum तो अभी create एक दम से नहीं हो सकता है, rest market जो करेगी, वो तो market ही जानती है, और भगवान जानते हैं, हम तो नहीं जानते, बट यस ह हम analyze कर सकते हैं थोड़ा सा, क्योंकि 5-6 factor हैं इसके market के नीचे जाने के, तो और major जो factor है वो तो जपैन के interest rate ही है, और उनकी काफी detail में चीजे हैं, तो वीडियो में समझाना वो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा छोटी वीडियो में, तो अभी के लिए अगर हम fresh entry की बात कर है, और यहां पर correction zone ही चल रहा है, और 81 की जो resistance है अब और strong होती जारी है, क्योंकि यहां पर rejection मिलती जारी है, पहले ही काफी strong थी, rejection भी मिली है, support भी बना है, उसके बाद नीचे गिरा तो उसके बाद फिर से rejection मिली है, तो मुझे लगता है कि अभी थोड़ा सा सम्मल के चले तो जादा अच्छा रहेगा, और target अभी के लिए हम कोई नहीं लेके चल दे, यह दो दिन के target लेके चले थे जिसमें से एक दिन बचा है, अगर थोड़ा सा recovery zone में आ गया तो ठीक है, नहीं आया तो मुझे लगता है कि यह target भी कुछ जादा promising है नहीं अभी के लिए, ठीक ह तो अभी के लिए RSI की हम बात कर चुके है, अगर यहां से move देता है तो काफी सारा headroom है, यहां पर 40s की range से निकल के 60s में जाने के लिए hiccup जरूर मिलेगा, पर काफी सारा इसके पास headroom है अभी, यह जो है stock वो 20 day simple moving average से नीचे ही trade कर रहा है, वो हम बात कर चुके हैं पहले and death cross के बाद stock नीचे जाता है usually, बट यह थोड़ी different स्थिती है इसकी अभी death cross मिलने की, क्योंकि market correct हुई है, तो हो सकता है कि जल्दी इसको golden cross भी मिल जाए and golden cross मिलने वाली स्थिती भी different होईगी, तो हम यह नहीं बोल सकता है कि golden cross मिलने के बाद एक दम से हमें यह rally दिखाए बट यह जितने जिस तरीके से market correct हुई है, उतनी recovery तो यह market मुझे लगता है, देगा ही and इस stock का भागना भी थोड़ा pending है and बाकी मुझे लगता है कि जल्दी यह stock कुछ good news भी देगा, कुछ contracts and everything के बारे में, मेरे पास कोई inside and information नहीं है, I'm just guessing क्योंकि इस तरीके से काम कर रह था and everything, तो उस में जो इनने बात करी थी, उस से मैं थोड़ा अंताजा लगा रही हूँ, में पस कोई news नहीं है, तो मुझे बस लग रहा है कि हो सकता है, कि news आए, तो वो and वैसे भी stock use कर सकता है, कोई good news आए, तो मुझे लगता है इसको push मिलेगा थोड़ा सा, ठीक है, और बस अब I just hope कि वो good news उस time पे आए, जो market correction वाले zone में ना हो, थोड़े से momentum वाले zone में है, तो जादा अच्छा रहेगा, and rest ये सिर्फ मेरी analysis है, by sell hold की कोई recommendation नहीं है, तो आप अपनी analysis कीजिए, जाने हैं समझे पढ़िए, और फिर invest करिए, मिलते हैं next video में, तब तक के लिए शुक्रिया, and happy investing.